आज से शुरू हो रहा है second year Marwari college intermediate. बच्चों, एक चीज़ को ध्यान देना, कोरोना काल के चलते हम लोगों को सरकार की गाइड गाइडलाइन का पालन करना पड़ रहा है। मेरा नाम जानते हैं आप लोग, मेरा नाम Dr Nandkishore Sahu है और मैं समाजशास्त्र इंटरमीडिएट का शिक्षक हूँ। अब सेकेंड ईयर आप लोग का आज शुरू कर रहे हैं। आप लोग को ध्यान देना है कि सर क्या बोल रहे हैं, कैसे तैयारी करना है, कैसे पढ़ना है। जब तक सरकार का आदेश रहेगा, गाइडलाइन के तहत हमें चलना है, तब तक हम गाइडलाइन के तहत ही चलेंगे। हम सरकार के आदेश का पालन करेंगे। बात समझ रहे हैं? तो आप लोगों को अपने आप मेहनत करना है और Marwari College इंटरमीडिएट का यूट्यूब खोल के पढ़ाई करना है। आप लोग को मालूम है कि आप सेकेंड ईयर में चल गए हैं और आपके सीनियर का एग्जाम हो गया, रिजल्ट हो गया। अब आप लोग सीनियर हैं, सेकेंड ईयर में हैं, आपका भी छः महीने बाद परीक्षा होगी, आप इस चीज़ को जानते हैं। <clears throat> तो आपको सचेत रहना है, स्ट्रिक्ट रहना है, कॉलेज का रूल का पालन करना है। और सेकेंड ईयर की क्लास शुरू हो गई है, आपको विशेष ध्यान देना है और बाकी लड़कों को भी बोल देना है कि सर सेकेंड ईयर का सोशलॉजी का क्लास स्टार्ट हो गया, क्योंकि हमें सरकार का गाइडलाइन का पालन करना है। अब कॉलेज खुल जाएगी तो हमारी फेस टू फेस पढ़ाई होगी। हम लोग कॉलेज जाते हैं, साइन करते हैं, कॉलेज खुल गया है, लेकिन स्टूडेंट को आने के लिए सरकार का गाइडलाइन का आदेश का हम लोग वेट कर रहे हैं। जब आप कॉलेज आइएगा तो अभी आपको पूछने का अधिकार है कि सर ये कैसे हुआ, शुरू से मैं आपको बताऊंगा। आपका अधिकार है पूछने का और हमारा बताने का कर्तव्य है, एक शिक्षक का उत्तरदायित्व है। तो कॉलेज खुल जाएगी, आप आइएगा तो हम आपकी फेस टू फेस हमारी बातचीत होगी, वार्तालाप होगी, मुलाकात होगी। आप क्वेश्चन आंसर हमसे पूछिएगा कि सर ये कैसे हुआ, ये कैसे हुआ, है ना। अब बताना मेरा कर्तव्य है, समझ रहे हैं। तभी यूट्यूब से ही पढ़ाई होगी जब तक साथी, जब तक सरकार के आदेश का आदेश नहीं हो तब तक। समझ गए? बस आज इतना ही।